पिछले सेंचुरी का सबसे बड़ा हिंदू, सबसे बड़ा इंडियन और सबसे बड़ा ह्यूमन, ये तीनों सिर्फ एक व्यक्ति था, वो व्यक्ति था महात्मा गांधी और father of nation. We need such pluralism, growth और हार्मनी। Gandhiji, पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम, भारत रत्न मौलाना अब्दुल कलाम, गुरुजी गोलवलकर, सबको ये जगह में स्पेस है। वही भारत की सच्चाई है और वही भारत को विश्व गुरु बनेगा। क्या हमारे देश का सबसे बड़ा स्ट्रेंथ हमारे प्लूरलिज्म है। जब रिलीजियस गुरु प्लूरलिज्म के खिलाफ बोलते हैं और एक रंग एक और धर्म के खिलाफ बोलते हैं तो हमारा नेशन वीकन होगा। ये ठीक नहीं है। धर्मगुरु को कभी भी झूठ नहीं बोल देना चाहिए, टैक्टिक्स नहीं यूज देना चाहिए, उसको गूगली नहीं डालना चाहिए, क्योंकि वो हमेशा सीधे आदमी है, इसीलिए हम उनको धर्मगुरु कहते हैं। प्रेयर कभी भी एक पॉलिटिकल कैंपेन नहीं है। प्रेयर हमेशा एक spiritual conversation with the God है और उस spiritual conversation with the God को एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ का कैंपेन बनाना धर्म, राजनीति के खिलाफ नहीं, सिर्फ धर्म के खिलाफ है और खुदा और गॉड के खिलाफ भी है।
ये प्रत्यक्ष रूप संविधान
अगर आपको कन्वर्शन पे कोई दिलचस्पी नहीं, हमें एंटी फोर्स कन्वर्शन लॉ लाने में सपोर्ट कीजिए
हम हम ये बताना चाहते हैं श्रीमान, हम ये बताना चाहते हैं कि हम
आप कहना क्या चाह रहे हैं?
राइट ए लेटर कि पूरे देश में भारत की भारतीय
आशीष जी, हम ये बताना चाहते हैं कि हम धर्म नहीं बदलते, हम इंसान बदलते हैं।
अच्छा।
हम इंसान बदलते हैं, हम इंसान की स्थिति बदलते हैं।
और उसको नया नाम और नया धर्म देते हैं।
और जैसे घर वापसी की ये बात है, जो बीएचपी की ओर से, बीजेपी की ओर से घर वापसी, क्या है ये? ये धर्म परिवर्तन है, ये धर्म परिवर्तन
धर्म परिवर्तन धर्म परिवर्तन आप कर रहे हैं,
जो आप कर रहे हैं वो मनुष्य परिवर्तन है,
नहीं, हम मनुष्य
वापिस ला रहे हैं, ये धर्म
जो ये कर रहे हैं वो धर्म परिवर्तन है।
हम लोगों को बता रहे हैं
परिवर्तन है, वापिस ला रहे हैं, वापिस लाने का
कैसा लॉजिक है सर?
कि संविधान क्या है, हम
प्रयास किया जा रहा है।
कैसा लॉजिक है
ये बताना चाहते हैं, हम धर्म
एक बच्चा आपके घर से।
सर? सिर्फ एक सेकंड।
परिवर्तन किसी का नहीं,
ये कन्वर्शनिज्म है, क्रिश्चियनिटी नहीं, कन्वर्शनिज्म है। वो एक सीरियस इश्यू है, वो इंपीरियलिज्म है। वो कन्वर्शनिज्म एक धर्म के मास्क पहनकर एक इंपीरियलिज्म चल देना चाहता है और वो कन्वर्शनिज्म के खिलाफ है।
राहुल भाई, राहुल भाई,
हम सिर्फ हम ही नहीं, अफ्रीका के लोग उसके खिलाफ है, चाइना का लोग के खिलाफ है। अगर आ, आ, फादर ने, रिस्पेक्टेड फादर ने कहा कि अगर हम चाहे तो भारत को कन्वर्ट किया होता, सिर्फ सिर्फ एक सेकंड, सिर्फ एक सेकंड फादर, अगर अगर आपको कन्वर्शन पे दिलचस्पी नहीं है, एंटी फोर्स कन्वर्शन लॉ जो महात्मा गांधी तक ने कहा है, क्या आप सहमत है एंटी फोर्स कन्वर्शन लॉ लाने के लिए?
नहीं, हम चाहे नहीं बोला मैंने, मैंने आपकी बात का सवाल जवाब दिया।
यस और नो?
बिल्कुल होना चाहिए, जरूर होना चाहिए।
Thank you, thank you, thank you, thank you.
मैं ये बताना चाहता हूं, जरूर होना चाहिए।
I think you should respect. भारत में तीन रंग है, हमको ओपनली इंटेलेक्चुअली ऑनेस्ट कर देना चाहिए। आइडेंटिटी पॉलिटिक्स है, उसका रियलिटी है, इकोनॉमी और डेवलपमेंट भी होना चाहिए।